एमएसएमई दिवस उद्योग जगत ने हर्षोल्लास के साथ मनाया। सरकार भविष्य के लिए तैयार एमएसएमई थीम पर उद्योगों के प्रोत्साहन और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए वैश्विक स्तर पर कार्य कर रही है।
हम लोग यदि देश की अर्थव्यवस्था की बात करें तो एमएसएमई उसकी रीढ़ की हड्डी है, उसका बेसिस है, फंडामेंटल है, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट मिलता है, छोटे छोटे लोग उस देश की प्रगति का हिस्सा बनते हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के उच्च स्तर पर भ्रष्टाचार पूर्ण समाप्त हो चुका है। वो कमिटेड हैं एमएसएमई के डेवलपमेंट के लिए, प्रोग्रेस के लिए। लेकिन अभी निम्न स्तर की बात करें तो अभी भी भ्रष्टाचार है। यदि हम चाहते हैं कि एमएसएमई सेक्टर प्रोग्रेस करे, डेवलप करे, तो जो निम्न स्तर पर जो कठिनाइयाँ एमएसएमई उद्यमियों को अनुभव करनी पड़ती हैं, फेस करनी पड़ती हैं, उसको दूर करने के लिए ज़रूरी है कि निम्न स्तर पर भी भ्रष्टाचार समाप्त हो। इसके अलावा ऑनलाइन फैसिलिटीज़ समय समय पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा इंट्रोड्यूस की जा रही हैं। बहुत अच्छी पहल है, सराहनीय पहल है। लेकिन फिर भी कई दफ़े ये अनुभव होता है कि फैसिलिटी तो ऑनलाइन है, लेकिन बिना ऑफलाइन पैरवी के वो हमें सेवा नहीं मिल पाती है।
एमएसएमई अंतर्राष्ट्रीय डे की मैं शुभकामना देते हुए ये बताना चाह रहा हूँ कि अभी कुछ महीने पूर्व ही उत्तर प्रदेश सरकार ने भी भूमि की कमी, उद्योग लगाने के लिए कमी को देखते हुए इसको निजी क्षेत्रों में निजी औद्योगिक पार्क की स्कीम के रूप में, एमएसएमई पार्क की स्कीम के रूप में उद्यमी को प्रेरित करने के हिसाब से एक पॉलिसी लेके आई है। वो मैं आज के मौके पर ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर भूमि सरकार के पास नहीं है तो सरकार ये चाह रही है कि जिनके पास भूमि है वो उसका अधिकाधिक प्रयोग करते हुए और उसका लाभ उठाए। और सरकार की स्कीम क्या है? दस एकड़ से पचास एकड़ के बीच में किसी के पास भी कोई भी कृषि भूमि है उसको रजिस्ट्री भी नहीं करानी है, केवल एग्रीमेंट करके सरकार को अप्लाई करना है। रजिस्ट्री के जो पैसे लगते हैं वो भी सरकार दे रही है अनुदान के रूप में। 143 कराना है उसका भी अनुदान के रूप में सरकार देगी। उसके अलावा जो इंटरनल डेवलपमेंट करना है उसमें उसमें भी सरकार 50 लाख रुपए पर एकड़ आपको इंटरनल डेवलपमेंट करने के लिए one percent per annum for three years loan देगी अपने फंड में से।